दूर्बा गांदी मार्ग और अफ्रीका एवेनिस्तेत रक्षा काराले परिसोरों का उद्घाटन करेंगे और ये कारिक्रम शुरू होने वाला है और प्रिधान मंत्री वहाँ पर पहुँच चुके हैं आप देख सकते हैं केंद्रे मंत्री राजनाज सिंग और हरदीप पुरी भी वहाँ पर मौजूद हैं और बेहद एहम ये आज का कारिक्रम नौ दशक के बाद रक्षा बवन जिनका स्थानांत्रन होगा प्रधान मंत्री यहाँ पर रक्षा का रहले पर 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 आगमन समारू स्थल पर हो चुका है रक्षा मंत्री शी राजनाज सिंग और क से पहले राश्ट्री द्वज फहराया जाएगा राश्ट्रगान होगा मानि प्रधान मंत्री महोदे का स्वागत रक्षा राज्य मंत्री शिय अजे भट केंद्री आवास राज्य मंत्री शी कोशल किशोर चीफ अव डिफेंस स्टाफ जनरल बिपिन रावत तीनों से नाओ के प्रमुख द्वारा राश्ट्री ध्वज फेहराय जाएगा मानि प्रधान मंत्री महोदे के द्वारा हमारा तिरंगा राश्ट प्रधान मंत्री शर्वारा हमार तीनों से थेहराण के उनर गया जनर तीनों से लिफेंस्ट्री शाफ बजाएगा चाल अजेशन प्रमुख थेहरा तीनों से प्रक्रावब्द मंत्री मंत्री श्लीन एक बहुत ही खास अवसर हमारा देश आजादी कामरित महुत्सव मना रहा है और आज माने ब्रधानमंत्री महोदे के आत्म निर्भर भारत अभियान के एक महतपूर्ण अंग के रूप में रक्षा कारेले परिशनों का उधगाटन कर रहे हैं स्वयम ब्रधानमंत्री शिन नरेंद्र मोदी इस अवसर पर एक पट्टिका अकान आवराण भी उनके द्वारा किया जा रहा है रक्षा कारेले परिशर जोकी अफरीका एवेन्यू और कस्तूरबा गांधी मार्क पर स्थित हैं मान्य प्रधानमंत्री महोदय इन नवनिर्मित परिशरों का अवलोकन करेंगे साथ ही यहां उपस्थित सेना, नौ सेना, वाईव सेना और अन्य सिविल अधिकारियों से बातचीत करेंगे और उपस्थित जन समुदाय को संबोधित करेंगे केंद्री आवास और शेहरी मामलों के मंत्राले के तत्वा बधान में और रक्षा मंत्राले के तत्वा बधान में यह कारिकरम एक महत्वा कांग्शी परियोजना आधुनिक भारत के इतिहास में सेंट्रल विस्टा और उसकी वेबसाइट का भी आज शुभारंब होगा जो नए रक्षा कारियाले परिसर बने हैं उनमें सेना, नौ सेना, वायु सेना सही तरक्षा मंत्राले और सशस्त्र बलों के लगबग साथ हजार अधिकारियों और कर्मचारियों के लिए कारिकरने का स्थान उपलब्ध कराया जा रहा है मानिय प्रधान मंत्री महोदे को कारेले परिसोनों के बारे में जानकारी दी जा रही है आवास मंत्राले के सचेव शी दुर्गा शंकर मिश्रा रक्षा सचेव डुक्टर अजे कुमार रक्षा मंत्रीशी राजनाथ सिंग और केंद्री आवास और शहरी मामलों के मंत्रीशी हरदीप सिंग पुरी एक अत्याधुनिक इमारत आधुनिक भारत को परिलक्षित करती हुई इन परिसरों के संचालन प्रबंधन के लिए विशेश तोर पर एक एकिक्रित कमान और नियंतर्ण केंद्र की भी स्थापना की गई है जो अफ्रीका एवन्यू और कस्तूर्वा गांधी मार्ग स्थित नवनिर्मित कार्याले की सुरक्षा और सतत निग्रानी की जिम्मेदारी का निर्वहन करेगा सब का साथ, सब का विकास, सब का विश्वास मानी प्रधानमंत्री महोदे का आभान और ये नए रक्षा कार्याले परिसर जिनका आज स्वयम्मानी प्रधानमंत्री महोदे उद्घाटन कर रहे हैं उनके बारे में जानकारी ले रहे हैं दक्षता, समनवय, कार्यकुशलता में बढ़ोत्तरी, ग्रीन बिल्डिंग कंसेप्ट इन सभी अवधारनाओं को समाहित किया गया है नए रक्षा कार्याले परिसरों में रक्षा मंत्री श्राइज आजनाच सिंग, केंद्री आवास और शहरी मामलों के मांत्री श्री हरदीप सिंग पुरी, रक्षा राजी मंत्री श्री अजय भट, केंद्री आवास राजी मंत्री श्री कौशल किशोर भी माननी प्रधान मंत्री महोदे के साथ उपस्थे थें नई तक्नीक का इस्तमाल समय की मांग के अनुरूप इन रक्षा कार्याले परिसरों में जिसे लगाया गया है ग्रीन बिल्डिंग का कंसेप्ट जिसमें उर्जा दक्षता का खास तोर पर ध्यान रखा जाता है ना किवल अत्यादुनिक सुविधाय उपलब्द कराई जा रही है इन रक्षा कार्याले परिसरों में बलकि उर्जा कुशलता की भी खास एहमियत उसे दी गई है यानि उपलब्द उर्जा के समुचित इस्तमाल का भी खास ध्यान रखा गया है इन इमारतों की मुख्य विशेश्ता है निर्माड में नई और टिकाउ तक्नीक का इस्तमाल यानि लाइट गेज स्टील फ्रेम का उप्योग और इस तक्नीक के इस्तमाल के कारण पारंपरिक आर्सीसी निर्माड की तुलना में जो निर्माड में इन इमारतों के समय लगा है वो 24 से 30 महीने कम हो गया है मानिये प्रधान मंतरी महोड़े मानिये प्रधान मंतरी महोड़े को जानकारी देते हुए दरसल सेंट्रिल विस्टा यूजना के तहत राजपत के दोनों तरफ नए और अत्याधुनिक संसत भवन और अन्य कारेले परिशरों का जो निर्मान होना है उसी को ध्यान में रखते हुए नए रक्षा कारेले परिशर बनाए गए हैं और उनमें तमाम अत्याधुनिक सुविधाएं तक्नीकी प्रबंध दक्षता कुशल्ता को ध्यान में रखा गया है ये दोनों ही कारेले सेंट्रल विस्टा परिशरा के तहट बनने वाले डिफेंस एंक्लेव का हिस्सा हैं जिनका छेत्रफल लगभग 99,000 स्क्वार मीटर आका गया है मानिय प्रधान मंत्री शी नरेंद्र मोदी के आत्म निर्भर भारत अभियान का एक अत्यंत महत्पूर्ण अंग है एक महत्पूर्ण कड़ी है सेंट्रल विस्टा परियुजना और आज का ये रक्षा कार्याले परिसर लोकारपन समार हुँ भी उसी का एक अंग कहा जा सकता है कार्याले का स्वयम अवलोकन करते हुए मानिय प्रधान मंत्री शी नरेंद्र मोदी साथ में रक्षा मंत्री शी राजनाथ सिंग केंद्री आवास एम शहरी मामलों के मंत्री शी हरदीप सिंग पुरी रक्षा राज्य मंत्री शी अजय भट केंद्री आवास राज्य मंत्री शी कौशल किशोर दोनों मंत्रालें के सचिव मानिप धान्वंत्री महोदे को संपोण जानकारी उपलब्द कराते हुए चीफ अफ टिफेंस स्टाफ जनरल बिपिन रावद भी शामिल उपस्ते दधकारियों और कर्मचारियों का अभिवादन मानिप धान्वंत्री महोदे अवलोकन करते हुए इस रक्षा कारेले परिसर का नव निर्मित अत्यधुनिक और नवीनतम निर्मान तक्निक की बदोलत सिर्फ बारह महीनों में इन परिसरों का कारे पूरा हुआ है ये कारेले परिसर उपलब दिस्थान के समुचित इस्तमाल तक्निक और सामगरी के इस्तमाल में विश्विस्तरिय मानकों पर पूरी तरह खरे उतरते हैं माने प्रधानमंत्री महोदय प्रथम तल पर पहुंचे हैं और उसके पश्षाथ अवलोकन करने के पश्षाथ रक्षा मंत्रा ले जिसमें सेना नौसेना वाईव सेना और थल सेना के अधिकारी तथा सिविलियन जो अधिकारी हैं उनसे भी वारतालाब करेंगे शमारो स्थल पर मुख्य हौल में माननी प्रधानमंत्री महोदय का आगमन करेंगे थानबाद श्रिमान मंच पर अपना स्थान गहन करते हुए माननी प्रधानमंत्री में आर रिक्वेस्ट अर्वेस्ट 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 अर्वन आफेस्ट श्री हर्दीप सेंग पुरी फुर्ट वेल कमेटर्स प्रीज माननिय प्रदान मंत्री जी, आदर निय रक्षा मंत्री जी, केंद्रिय मंत्री मंदल में मेरे साथी, रक्षा राजय मंत्री शिरी अजय भट जी, आवासन और शहरी कार्य मंत्राले में राजय मंत्री शिरी कौशल जी, चीफ आफ डिफेंस स्टाफ जनरल विपिन रावत जी एवं उपस्टित अन्य सभी गन्मान्य व्यक्तियों आप सभी को साधर नमन आज इस शूप अफसर पर आप सभी का स्वागत करते हुए मुझे बहुत ही खुशी हो रही है बाने प्रधानमंत्री जी आज से कुछ 25 वर्ष पहले जब मैं रक्षा मंत्राले में सयुक्त सचिफ था तो हम लोग यह सूचा करते थे कि यह जो 1947 से पहले बनी हटमंट्स हैं जिनकी शुरुआत हुई सेकंड वर्ल्ड वार में कब हमारे साथ ही जो रक्षा मंत्राले के विभिन भागों में काम करते हैं कब उनको प्रॉपर ओफिस अकॉमेडेशन मिलेगी और मैं समझता हूँ कि आपने जो सेंट्रल विस्टा डिवलप्मंट री डिवलप्मंट मास्टर प्लैन जो है जो देश में इस समय सबसे बड़े विकास परिजनाओं में से है आपने उसकी शुरुवात इस इन दो बिल्डिंग्स से जो की है यह हमारे लिए बहुत खुशी का मौका है कि साथ हजार हमारे सेना के वायू सेना सेना आमी नेवी एर फोस और बाकी जो सपोर्ट स्टाफ है साथ हजार उन में से हमारे जो भाई और भेन हैं उनको यह मौडन फसिलिटीज जो हैं यहां पे और कस्तूर्बा मार्ग में मिल एफरिका एवेन्यू सर दोजार चौदां के बाद जो भी डिवेलप्मेंट्स प्रॉजेक्ट्स आपकी नितृत्व में लिये गए उनकी उनका हॉल मार्क ये है कि समय से पहले पूरे किये गए और जो कॉस्ट एस्टिमेट्स था उनके बीच में उनकी कम्प्लीशन हुई है और ये जो बिल्डिंग है ये कोविड महामरी के होते हुए भी बारा महीने में इसका कारियर और इसका कम्प्लीशन हुआ है इसलिए मैं हाउजिंग अन अर्वन अफेस मंत्राले के और हमारे सच्चेव दुरगा शंकर जी उनके बहाफ पे जो भी इसके साथ जुड़े है सबको बढाई देना चाहूंगा कि आपने मार्क दर्शन आपकी इंस्पिरेशन और बाकी जो वर्क एथिक्स यहां पे हमने देखी वो एकदम प्रोफेशनल तरीके से किया गया इस प्रोजेक्ट से तब आज तक 6.4 लाक और से अधिक परसंडेस का रोजगार के अफसर प 920 मेट्रिक टन्स आफ सिमेंट इस पे यूज किया गया है प्रदानमंत्री जी कस्तूर्बा गांधी मार्क और आफ्रेक आफ्रिका एवन्यू में टोटल स्पेस चो क्रियेट की गई इन दोनों स्थान पर 94,127 स्क्वेर मीटर आप इसको कंपेर करें जो पहले था जैसे हम दृष्टर देखते हैं बिफोर और आफ्र का और कुछ अभी बहार जो छो चोटी एग्जिबिशन लगी है उसमें दिखाया गया कि पहले क्या स्थिती थी और आच उसको कंपेर करें तो मैं समझता हूँ कि हमारे लिए बहुत गर्व की ये बात है जो टिकनॉलिजी इस्तमाल की गई लाइट गौज, स्टील फ्रेम, LGSF टिकनॉलिजी इसने कंस्ट्रक्शन का जो समय नॉर्मली ऐसी बिल्डिंग के लिए 24 महीने का होना चाहिए उसको रिड्यूस करके 12 मह मेने में हो गया है आपका स्वागत करते हुए मैं अपनी तरफ से और अपनी मंत्राले के सरफ से सिर्फ ये कहना चाहूंगा आपको अशोरंस देना चाहूंगा कि सेंट्रल विस्टा एविन्यू जो है जो जहां पे हम 26 जन्वरी की अगले साल के परेट करेंगे मुझे आपको आपको जानकारी देना चाहूंगा कि जो हमारा इरादा है जो आपके आपने जो हमें इंस्ट्रक्शन दी हैं कि 75th year of independence में जो विंटर सेशन पार्लिमेंट का होगा वो हम नई पार्लिमेंट बिल्डिंग में करेंगे अगले साल आपका बहुत-बहुत स्वागत बह माननी मंत्री जी का हरदे से धाने बाद अब मैं निवेदन करूंगा माननी रक्षा मंत्री श्री राजनात सिंग जिनकी गरिमा में उपस्थिती से अमन अनुगरहित हैं कि वो आज की सभा को संभूतित करें भारत सरकार के मंत्री मंत्री जी गए पले उनी का नाम ध्यान हरा हमरे आद्रणी प्रधान मंत्री जी त्रिहर्दीप सिंग्जी पूरी अनेबल मिनिस्टर पर हौसिंग अर्बन अफेर्स त्रियाजी भट्यमयस दिफेंस त्रिकोशल किसूर जी यमयस हाउसिंग एंड अर्बन अफेर्स वरिष्ट अरिकारी वर्ग और मिडिया के मित्रगण देवियो यम सज्जनो सबसे पहले मैं अपनी तरफ से आद्रणी प्रधान मंत्री जी का तहे दिल हार दिक स्वागत करता हूं और अविनन्दन करता हूं कि प्रधान मंत्री जी की दूर दर्शिता उनकी कालपनिक शम्ता और द्ण इक्षाशक्त का यह परणाम रहा है कि आज डिफेंस आफसेज कामप्लेक्स का यहां पर उद्धाटन हो रहा है और प्रधान मंत्री जी रक्षा मंत्री होने के नाते मैं यह कहना चाहूंगा कि रक्षाशहत्र के इतिहास में यह एक उल्लेखनी कारे हुआ है जो की आपके मारे दर्शन में हुआ है Central Vista की इस अइतिहासिक प्रियोजना में पहली achievement यह defense के नाम से होना हमारी overall security के प्रती जो आपका commitment है आपकी सरकार का जो commitment है इसको इह दर्शाता है New Delhi के जिस हिसे में हम Central Vista के नाम से जानते हैं इसका निर्मान आज से लगभग एक सताब्दी पहले और अस्थाई आवश्चक्ताओं को पूरा करने के लिए किया गया था राष्टपती भोवन के इर्द गिर्द जो भी हट्मेंट्स हम देखते हैं वे दर्शल जैसा पूरी जी ने बतलाया Second World War के समय में बैरक थे अस्थबल थे और वह भी पूरी तरह से अस्थाई थे परंतु कालांतर में यह औस्थाई विवस्था धीरे धीरे अस्थाई होती चली गई वक्त के अंसार बदलाओं की जरूरती जैसे वक्त के अंसार आप बराबर बदलाओं करते रहते हैं उसके बारे में सोचते रहते हैं लेकिन वह बदलाओं नहीं हो पाया यह था इस्थ मतना हूँ कि यह हटमेंट्स उन्ही विरास्तों में से एक है और इन वैरकों हटमेंट्स में आफिसियल्स सतर वर्सों से लगातार काम करते चले आ रहे थे और बिल्डिंग्स इतनी जरजर हो गई थी कि तूटने के कगार पर थी कभी-कभी तो मुझे भी इसकी शिकायतें र से लाओ सेंटल विस्टा की 91 एकड़ भून पर जैसा मुझे बतलाए गया है है जिसके कारण इस जगह का जो आप्टिमम इुटलाइशन जितना होना चाहिए था उतना आप्टिमम इुटलाइशन इसका नहीं हो पा रहा था लेकिन जैसा मैंने कहा कि आपने ही अपनी दिन बतलाए गया है कि साथ हजार से अधिक कर्मचारी और अधिकारी इस कामप्लेक्स में पहले कि अपेक्षा कहीं अधिक अच्छी वर्किंग कंडिशन में अधिक इफिशियंसी के साथ वह काम कर सकेंगे और प्रधानवंत्री जी यह कामप्लेक्स एकीसी सरी के आपस्टिस क के लिए हर परकार से उप्युक्त है और हर तरह की सुविधाएं भी इस डिफेंस कामप्लेक्स में उपलब्द हैं ऐसा मुझे बतलाया गया है और साथी को लोकेशन के कारण बिवन आपस्टिस के बीच ताल मेल भी पहले के पिक्षा अधिक बढ़ेगा क्योंकि संभव नहीं था लेकिन यहां पर को लेकेशन होने के कारण बिवन आपस्टिस के बीच जो क्वाडिनेशन होना चाहिए स्वभावी क्रूप से वह क्वाडिनेशन बढ़ेगा और प्रसंता का विश्य है जैसा पूरी जी ने भी बतलाया कि कोबिट के चैलेंजिस के बाव किया है उसकी जितनी भी प्रसंता की जा एक कम है और उनके सचे हो जब दुरगा शंकर जी मिस्तर से जब भी हमारी बात हुई तो मैंने उनके अंदर जो जुरून देखा पहले मुझे नहीं लगता था कि नरधारी समय में पूरा हो बाएगा लेकिन जुरून देखने के ब हमारा विश्वास पक्का होता चला गया कि बार बार वा कहते थे नहीं हम इसको समय के अंदर पूरा करेंगे और यह कांप्लेक्स पूरा हो गया है और इस अधर पर प्रधानमंत्र जी के प्रति में आभार व्यक्त करना से आऊंगा जिनके नित्रत में सरकार बनने के साथ ह कि रक्षा ससक्ती करण का काम बड़ी तेजी के साथ प्रारंवा हुआ है चाहे वन राइंक, वन पेंसन का काम हो चाहे FDA की नियुक्ति का परछ्न हो चाहे defense modernization हो चाहे defense acquisition हो और रक्षा शेत्र में आत्मनर रवर्ता के लिए आपके नित्रत में किये गए प्रयासों का परड धीरे धीरे सामने आने लगा है मैं समझता हूं इसमें बहुत विस्तार में जाने की आवश्यक्ता नहीं है लेकिन वैं यह भी कहना शाओंगा कि यह तो अभी एक सुरुवात मात रहे और सेंटल विस्टा के री डवलेप्मेंट की सुरुवात नेशनल वार मेमोरियल के साथ होना मैं समझता हूं स्वेम इस प्रकार की आपकी दूरदर्शिता और हमारी सेनाओं के प्रति आपके कमिट्मेंट को यह दर्साता है देवियों सज्जनों नए पार्लेमेंट के कम्पलीशन और सेंटल विस्टा के पुनर निर्मान के साथ माननी प्रधान मंतरी जी की पर सक्त भारत का पूरी तरह से प्रति तो करेगा ऐसा मेरा पकावी श्वास है कि इस वसर पर मैं आवासन और सहरी कार्यमंतरी त्रहरदीव सिंग्जी पूरी और उनके पूरे मंतराले को और तीपी डबलोडी विहाग को भी हर दिक बढ़ाई देता हूं और जो उन्होंने अ और आपके प्रति आभार व्यक्त करते हुए अपना निवेजन समाप्त करता हूं बहुत बहुत धन्यवाद धन्यवाद श्रीमान दोहजार एकिस आजादी कामरित महोटसब 1971 के महा संग्राम का स्वर्णी विजे वर्ष वो महाविजे जिसने दुनिया के नक्षे को बदल के रख दिया जैसा कि माननी रक्षा मंत्री ने बताया पूरा देश आजादी के परवानों का शूरवीर सैनिकों को अपने श्रधा सुमन अर्पित कर रहा है माननी प्रधान मंत्री द्वारा उद्घाटित ये भव्य कार्याले परिसर नमन कृतग रास्ट्र का भारती सेनाओं के प्रति ये अत्यदोने के मारते आवास एवं शहरी मामलों के मंत्राले तथा रक्षा मंत्राले के उत्कृष्ट तालमेल की भी एक मिसाल पेश करती है इन्ही भावनाओं को इन्ही स्वरों को गुंजित करती है हमारी अगली लगू फिल्म प्ली सिट बाक एंड अड्मायर जिनके मजबूत कंधूं पर है देश की सुरक्षा की बागडोर धल जल और नभ जिनकी निगाहें हैं हरोर सीना ताने जो हर संकट में बने हैं देश के सुरक्षा कवच इनकी करतव्य परायानता और सजगता की कारण ही तो तेश मना रहा आजादी का अम्रित महोच सर्व प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी की विशनरी लीजुशिब में जब शुरू हुआ सेंट्रल विस्टा डिवेलोप्मेंट री डिवेलोप्मेंट मास्टर प्लान तब इस प्रोजिक्ट के तहट नब्बे सालों में पहली बार इस कुषेतर के बासट एकड में कारेरत हमारे सेननायकों को प्राथ मिक्ता देकर उन्हें आधुनिक सुविधाओं के साथ बेहतर स्थान पर स्थानांतरित करने का किया गया विचार पहले जहां हमारे साथ हजार सेननायक जिन में लिफ्टेनिन जेनरल रैंक तक के आफसर शामिल हैं वे द्वतिय विश्व युद्ध के समय बने हट्मन्ट यानि अस्थाई कारियाले और जिनका अंग्रेजू द्वारा अस्तबल के रूप में इस्तिमाल किया जाता था वह कारिय करते थे लेकिन आज हुआ है कस्तूरबा गांधी मार्ग और अफ्रीका एवन्यू के तेरा एकड़क्षित्र में स्टेट अब दी आर्ट टिकनोलोजी से युक्त अक्तिय धुनिक कारियाले परिसर का निर्मान, रिसोर्स एफिशेंट इंवाइन्मन्ट फ्रेंडली राइट गेट स्टील फ्रेंड जैसी न्यू टेकनोलोजी, LGSF का उप्योग कर बारह से तेरा महिने के कम समय में ही इस एतिहासिक निर्मान कारिकों किया गया है पूरा यहाँ है, Rooftop Solar Panels, Rain Water Harvesting, Zero Waste Campus, Occupancy Sensors, Puzzle Parking जैसी स्वजालित और नवीन इतम प्रणाली जो पार्किंग की पूरी व्यवस्था का रूप ही बदल देगा साथी Hospital, Modern Barracks, जवानों के लिए काफिटेरिया के साथ 24 Hours, 7 Days a Week, Full Fledged Kitchen और Ammunition Backup Facility, सुरक्षा के लिए High Level Security Installations Integrated Command और Control Center, Facial Recognition System, इसके इंटीरियर में है छलक, Global Office Trends की COVID जैसे चुनोती पूर्ण समय के बावजूद भी 6.5 लाग Persons Day के रोजगार का स्रिजन कर आत्म निर्भर भारत के तहट इस भव्य इमारत का 8,000 टन सिमेंट, 9,000 टन स्टील का इस्तिमाल कर निर्मान दिखलाता है डिव इंडिया की ताकत को और इतने बड़े और भव्य निर्मान में एक भी पेड का न काटा जाना परियावरन के प्रती हमारी समवेदन शीलता को भी करता है उजागर आज प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी इस अत्याधुनिक भवन को आजादी के अमरित महोत्सव के अवसर पर सौप रहे हैं हमारे उन सेना नायकों को जिनकी रगों में बहता है भर और जिनके हाथों में शांद से लहराता है ये हिंद था आबाद ये आबाद रहेगा जलवा यूगों यूगों तलक ये शात रहेगा लहराता रहेगा जहां में यूही तिरंगा ऐसे ही जिन्दाबाद जिन्दाबाद रहेगा लादी जिन्दाबाद ये जिन्दाबाद श्रीड़ ये जिन्दाबाद छोड़ कि फिस फिर नायकों प्रचेद विबसाइचा अड़ी तो लूग्ड़ में अभर भारत अ प्रेहंसिव एप्साइट अप्रिण उन्दाव यूगों आप्साइट के अनावरन का मेरा मननी प्रद्दान मंत्री से सादर निवेदन कृप्यापने करकमलू द्वारा इस वेबसाइट का शुभारंब करें माननी प्रद्दान मंत्री महit दाए माननी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोधी के अतुलनिय नेत्रित्तु में सेंटल विस्था प्रोजेक्ट की परिकल्पना की गई है एक ऐसी परियोजना जो आत्निर्भर भारत की संकल्पना के अनुरूप देश को एक अत्याधोनिक बुनियादी ठाचा प्रदान कर रही है स्वावलामन की नीम पर नई भारत के सपने को साकार कर रही है इस महत्वाकांक्शी प्रयास के बारे में जन्मानस के जहन में कई प्रकार के प्रश्ण है इसके बिभिन पहलों को लेकर लोग बड़ी जिग्यासा में है देश के कोने कोने में लाखों लोग इसके बारे में जानने के उच्छुक हैं यह वेबसाइट www.centralvista.gov.in उसी दिशा में सभी जानकारियां पारदर्शी रूप से प्रदान करने का एक डिजिटल माथ्यम है एक ऐसी वेबसाइट जो Central Vista की पिछली 100 साल की यात्रा को खोट में समाहिद कर आने वाले परिवर्दनों को भी रिखांकित करती है इसमें विभिन प्रोजेक्ट्स जैसे स्वतंत्र भारत की प्रथम संसद, विश्वस्तरी सेंटल विस्टा एविन्यू, अत्याधोनिक केंद्री सचवाले, रक्षा एंक्लेब, एक्सेक्योटिव एंक्लेब के बारे में भी विश्टित जानकारी उपलब्ध है इसी के साथ परिसर के पुनर विकास की औचित का भी विवरन देकर हर प्रकार की भांतियों का निवारण भी इसमें किया गया है निरंतर हो रहे कारे की प्रगती का वेवरण भी इसमें शामिल है हिंदी एवं अंग्रेजी दोनों भाशाओं में उपलब्ध वेबसाइट में देशवासियों द्वारा अपने बहुमूले सुझाव देने का भी प्रावधान है सभी देशवासी www.centralvista.gov.in की यात्रा पर अवश्य जाएं देशित में अपने सुझाव सांजा करें इसमें सहभागी बनकर रास्ट्र निर्माण के यग्य में अपनी कार्यांजली अवश्य अर्पित करें जैसा कि आप देख रहे हैं विभिन पहलू हर्दे में रास्ट्र भक्ती की प्रचंड लौ सांसों में पुरुशार्थ की उर्जा रास्ट्र सर्वुपरी जिर्का जीवन मंत्र है मैं माननी प्रधान मंत्री जी से विनम्र अनुरोध करता हूँ कि हम सब को अपना आशिर वचन दे अपने संदेश से हम सब को अनुक्रहित करें माननी प्रधान मंत्री जी मंत्री मंधिल के मेरे वरिष्ट सहयोगी स्रिमान राजनाशी जी हरदिप स्रीम पूरी जी अजय भर्ड जी काउशल किसोर जी चीफ अफ डिफेंस स्टाफ जनर्द विपिन रावज जी तीनों सेनाओं के प्रमूक बरिष्ट अधिकारिगान अन्य महारुभाव देवियों और सज्जनों आज हादी के 75 वे वर्ष में आज हम देश की राजधानी को नए भारत की आवशक्ताओं और आकांशाओं के अनुसार विक्सित करने की तरफ एक महत्वपून कदम बढ़ा रहे हैं ये नया डिफेंस आफिस कॉंप्लेक्स हमारी सेनाओं के कामकाच को अधिक सुविधा जनक अधिक प्रभावी बनाने के प्रयासों को और ससक्त करने वाला है डिफेंस से जुड़ा हमारा कामकाच दूसरे विश्वयुत के दोरान बनाए गए हटमेंट्स से ही चल रहा था ऐसे हटमेंट्स जिनको उस समय गोड़ों के अस्तबल और बैरकों से संबन्दी जरूँ के अनुसार बनाया गया आजहादी के बाद के दसकों में इनको रक्षा मंत्रा ले थल से ना, नव से ना और वायू से ना के दप्तरों के रूप में विक्सित करने के लिए समय समय पर हल्की फुली मरंबत हो जाती थी कोई उपर के अधिकारी आने वाले तो थोड़ा पेंटिंग हो जाता था और ऐसे ही चलता रहा इसकी जब बारीकियों के मैंने देखा तो मेरे मन में पहला विचारी आया कि ऐसी बुरी अवस्ता में हमारे इतने प्रमूख सेना के लोग देश की रक्षा के लिए काम करते हैं इसकी इस हालत के सबन्द में हमारे दिल्ली के मीडिया ने कभी क्यों लिखा क्यों नहीं यह मेरे मन में होता था वरना यह ऐसी जगह थी है कि जुरूर को इनको अलोचना करता कि भारचर का क्या कर रही है लेकिन पता नहीं किसी ने इस परधान नहीं दिया इन हट्मेंट्स में आने वाली परिशानियों को भी आप लोग भली भादी जानते हैं आज जब 21 सदी के भारत की संय ताकत को हम हर लिहाज से आधुनिक बनाने में जूटे हैं एक से एक आधुनिक हत्यारों से लेस करने में जूटे हैं बॉर्डर इंफ्रस्ट्रक्चर को आधुरिक बनाया जा रहा है चीफ आप डिफेंस टाप के माध्यम से सेनाओं का कोडिनेशन बहतर हो रहा है सेना की जरुरत की प्रोकृर्मेंट जो सानो साल चलती थी वो तेज हुई है तब देश की रक्षा सुरक्षा से जुड़ा कामकाच दसों को पुराने हटमेंट से हो ये कैसे संभव हो सकता है और इसलिए इन सीत्यों को बदलना भी बहुत जरूरी था और मैं ये भी बताना चाहूंगा कि जो लोग सेंट्रल विस्टा के पोजे के पीछे डंडा लेकर के पड़े थे वे बड़ी चतुराई से बड़ी चालाकी से सेंट्रल विस्टा पोजे का ये भी एक हिस्सा है साथ हजार चे अधिक सेना के अपसर जहां काम करते हैं वो विवस्ता विक्सित हो रही हैं इस पर बिलकुल चूप रहते थे क्योंकि उनको मालूम था कि जो ब्रह्म फैलाने का इरादा जूट फैलाने का इरादा है जैसे ही इस बात की सामने आएगा तो फिर उनके सारी गबबाजी चल नहीं पाएगी लेकिन आज देश देख रहा है कि सेंट्रल विस्टा के पीशे हम कर क्या रहे हैं हर काम को प्रभावी रुप से चलाने में बहुत मदद करेंगे राजधानी में आदूनिक डिफेंस एंकलेव के निर्मान की तरफ ये बड़ा और महत्वक्पून स्टैप है दोनों परिसरों में हमारे जवानों और कर्मचारियों के लिए हर्द जरूरी सुविदा दी गई है और मैं आज देश वास्यों के सामने मेरे मन में जो मन्सन चल रहा था उसका भी जिक्र करना चाहता हूँ 2014 में आपने मुझे सेवा करने का सवभाग दिया और तब भी मुझे लगता था कि ये सरकारी दप्तरों के हाल ठीक नहीं है संसरत भवन के हाल ठीक नहीं है और 2014 में आकर के ही मैं पहला ये काम कर सकता था लेकिन मैंने वो रास्ता नहीं चुना मैंने सबसे पहले भारत की आन बान शान भारत के लिए जीने वाले भारत के लिए जूजने वाले हमारे देश के बीर जवान जो मात्र भूमी के लिए शहीद हो गए उनक्यास मारक बनाना सबसे पहले तै किया और आज जो काम आज़ादी के तुरंत बाद होना चाहिए था वो काम 2014 के बाद प्रारम हुआ और उस काम को पूर्ण करने के बाद हमने हमारे दप्तरों को ठीक करने के लिए सेंट्रल विष्ठा का काम उठाया सबसे पहले हमने याद किया मेरे देश के वीर शहीदों को वीर जवानों को साथियों यह जो निर्माण कार्य हुआ है काम काज के साथ साथ यहाँ आवासिय परिष्ठर भी बनाए गए है जो जवान 24 बाइ 7 महत्वपूर्ण सुरक्षा कार्यों में लगे रहते हैं उनके लिए जरूरी आवास कीचन मैज इलाज से जुड़ी आदूनिक सुविधाएं इन सब का भी निर्माण किया गया है देश भर से जो हजारों रिटाइड साइनिक अपने पुराने सरकारी कामकाज के लिए हां आते हैं उनको भी अब उनके उमर के एक सिती पर वो पहुँचे हैं उनका भी विशेश खयाल रखना उनको ज़्यादा परेशानी ना हो इसके लिए भी उचीत कनेक्टिविटी का यहां ध्यान रखा गया है एक अच्छी बात ये भी है जो बिल्लिंग अब बनी है और राजधानी के भवनों का जो पुरातन रंग रूप है जो उसके पहचान है उसको बरकरार रखा गया है उसको बनाए रखा गया है भारत के कलाकारों की आकरशक कलाकुर्तियों को आतमंदिर भर भारत के प्रतिकों को यहां के परिशरों में स्थान दिया गया है यानि दिल्ली की जिवन्तता और यहां के परियावरण को सुरक्षित रखते हुए हमारी सांस्कृतिक विवितता का आधूनिक स्वरूब यहां हर कोई अनुभव करेगा साथियों दिल्ली को भारत की राध्धानी बने सो वर्षे अधिक का समय हो गया है सो वर्षे अधिक के इस कालखन में यहां की आबादी और अन्य परिस्थित्यों में बहुत बड़ा अंतर आ चुका है जब हम राध्धानी की बात करते हैं तो वो सिर्फ एक शहर नहीं होता है किसी भी देश की राध्धानी उस देश की सोच उस देश के संकल्प उस देश का सामर्थ और उस देश की संस्कृति के प्रती होती है भारत तो लोकतंत्र की जननी है इसलिए भारत की राध्धानी ऐसी होनी चाहिए जिसके कैंदर में लोक हो जनता जनारदन हो आज जब हम इस अफ लिविंग और इस अफ डूइंग बिजनेस इस पर फोकस कर रहे हैं तो इसमें आधुनिक इंफ्रास्रक्टर की भी उतनी ही बड़ी भूमिका है सेंट्रल विस्टा से जुड़ा जो काम आज हो रहा है उसके मुल में यही भावना है इसका विस्टार हमें आज शुरू हुई सेंट्रल विस्टा से जुड़ी वेब साइट्स में भी दिखता है साथियों राजदानी की आकांच्छाओं के अनुरूप दिल्ली में नए निर्मार पर बीते वर्षों में बहुत जोड़ दिया गया है देश भर से चुड़ कर आए जन प्रतिनिध्यों के लिए नए आवास हो अम्बेडकरजी की स्मृतियों को संजोने के प्यास हो अनेग नए भवन हो जिन पर लगातार काम किया गया है हमारी शेना हमारे शहीदों हमारे बलिदानियों के सम्मान और सुविदा से जुड़े राश्ट्रियस मारक भी इसमें शामिल है इतने दसकों बार, सेना, अर्थसैनिक बलों और पुलिस बल के शहीदों के लिए राश्ट्रियस मारक आज दिल्ली का गवरो बढ़ा रहा है और इनकी एक बहुत बड़ी विशेस्ता ये रही है कि इनमें से अधिकतर तए समय से पहले पूरे किये गए है वरना सरकारों की पहचान यही है होती है, चलती है, कोई बात ने चारशे में नय तो देर स्वाभाविक है हमने एक नया बरकल्चर सरकार में लाने का इमानदारी से प्रयास किया है ताकि देश की संपति बरबात न हो समय सिवा में काम हो निर्धारी खर्च से भी कुछ कम खर्च में क्यों न हो और प्रोफेशनल इजब हो, एफिसेंसी हो इन सारी बातों पर हम बल दे रहे हैं यह सोच यह अप्रोच में आई एफिसेंसी का एक बहुत बड़ा उधारन आज यहां प्रस्तूत है डिफेंस आफिस कॉंप्लेक्स का भी जो काम चोबिस महने में पुरा होना था वो सिर्फ बारा महने के रिकॉर्ड समय में कम्प्रीट किया गया यहने पचास प्रतीशत समय बचा लिया गया वो भी उस समय जब कॉरोना से बनी परिस्तितियों में लेबर से लेकर लोकडाउं डिकना अपलाना न जाने कितने सारी कठिनाईयों से बीचम गुजरे हैं इन तमाम प्रकार की चुनोतियां सामने थी कॉरोना काल में सैंकडो स्रमीकों को इस प्रोजेक में रोजगार मिला है इस निर्मान कारिय से जुड़े सभी स्रमिक साथी सभी इंजीनियर सभी कर्मचारी अधिकारी ये सब के सब इस समय सीमा में निर्मान के लिए तो अभिदन के अधिकारी है लेकिन साथ साथ कोरोना का इतना भयानक जब खौप था जीमन और मुर्तियू के बीच में सवालिया नसान थे उस समय भी राष्ट निर्मान के इस पवित्र कारिय में जिन जिन लोगों ने योगदान किया है पुरा देश उनको बधाई देता है पुरा देश उनका अभिनंदन करता है यह दिखाता है कि जब नीती और नियत साफ हो इच्छा शक्ति प्रबल हो और प्रयास इमानदार हो तो कुछ भी असंभव नहीं होता है सब कुछ संभव होता है मुझे विश्वास है देश की नई पार्लामेंट बिल्लिंग का निर्माण भी जैसे हरदीब ची अभी बड़े विश्वास के साथ बता रहे थे तैस समय सीमा के भीतर ही पूरा होगा साथियों आज कंस्रक्षन में जो तेजी दिख रही है उसमें नई कंस्रक्षन टेक्नोलोजी की भी बड़ी भूमिका है डिफेंस ओफिस कॉंप्लेक्ष में भी पारम पारीक आर्सी सी निर्माण के बजाए लाइट गेज टील फ्रेम तेक्निक का उप्योग किया गया है नई तेक्निक के चलते ये भवन आग और दूसरी प्राकृतिक आपदाओं से अधिक सुरक्षित है इन नए परिशनों के मनने से दरजनों एकड में फैवे पुराने हटमेंट्स के रखरखाओं में जो खर्च हर वर्ष करना पड़ता था उसकी भी बच्चत होगी मुझे खुशी है कि आज दिल्ली ही नहीं बलकि देश के अन्य शहरों में भी स्मार्ट सुविधाएं विक्सित करने गरीबों को पक्के घर देने के लिए आधुनिक कंस्रक्षन टेक्नलोजी पर फोकस किया जा रहा है देश के छे शहरों में चल रहा लाइट हाउस प्रजेक्ट इस दिशा में एक बहुत बड़ा प्रयोग है इस सेक्टर में नए स्टार्ट अप्स को प्रोसाइद किया जा रहा है जिस स्पीड और जिस स्केल पर हमें अपने अर्बन सेंटर्स को ट्रांस्फर्म कर रहा है वो नई टेक्नलोजी के व्यापक उप्योग से ही संभव है साथियों ये जो डिफेंस ओफिस कॉंप्लेक्स बनाए गए है ये वर्क कल्चर में वर्क कल्चर में आये एक और बढ़लाव और सरकार की प्रात्विक्ता का प्रतिमीम है ये प्रात्विक्ता है उपलब्द लेंड का सदुप्योग और सिरफ लेंड ही नहीं हमारा ये विश्वास है और हमारा प्रयास है कि हमारे जो भी रिसोर्सिज है हमारी जो भी प्राकृतिक संपदाएं है उसका अप्टिमम यूटिलाजेशन होना चाहिए अनाप सनाप ऐसी संपदा की बरबादी अब देश के लिए उचित नहीं है और इसी सोच के परडाम स्वरुप सरकार के अलग-अलग डिपार्टमेंट के पास जो जमीने हैं उनके प्रापर और अप्टिमम यूटिलाजेशन पर परफेक्ट प्लानिंग के साथ आगे बढ़ने पर बल दिया जा रहा है इस जो नए परिशर बनाए गए है वो लगभग तेरा एकड़ भुमी में बने है देश वासी आज जब यह सुनेंगे जो लोग दिन रात हमारे हर काम की आलोचना करते हैं उनको जरा उनका चहरा सामने रखकर के इन चीजों को सुने देश वासी दिल्ली जैसे इतने महत्वपूर्ण जगा पर 62 एकड़ भूमी में राज दानी के अंदर 62 एकड़ भूमी में इतनी विशाल जगा पर यह जो हटमेंस बने हुए थे उसको वहाँ से हमने सिप्ट किया और उत्तम प्रकार की आधुन की बवस्ता सिरफ 13 एकड़ भूमी में 13 एकड़ भूमी में निर्माण हो गई देश की संपति का कितना बड़ा सदुप्योग होगा यानि इतनी बड़ी और आदुनिक सुविधाओं के लिए पहले के मुकाबले लगबग पाज गुना कम भूमी का उप्योग हुआ है साथियों आजहादी के अमरितकाल यानि आने वाले 25 सालों में नए आत्म निर्भर भारत के निर्माण का ये मिशन सब के प्रयाश से ही संबव है सरकारी व्यवस्ता की प्रोडक्टिविटी और एफिसेंसी बढ़ाने का जो बिड़ा आदेश ने उठाया है यहां बन रहे नए भवन उस सपनों को सपोर्ट कर रहे हैं उस संकल्प को सांकार करने का विश्वाद जगा रहे हैं कॉमन केंद्रियस सचिवालाय हो कनेक्टेर कांफरेंस हौल हो मैट्रो जैसे पॉबलिक ट्रांसपर से सुलप कनेक्टिविटी हो यह सब कुछ राजधानी को पीपल फ्रेंडली बनाने में भी बहुत मदद करेंगे हम सभी अपने लक्षों को तेजी से प्राप्त करें इसी कामना के साथ मैं फिर एक बार आप सब को बहुत बहुत सुब कामनाय देता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद धन्यवाद मानेवर आपका एक एक शब्द हर सैनिक के लिए करता पिपत पर डटे रहने की प्रेरणा है आपके नेत्रतु की प्रखरता में दुनिया के मानचित्र पर पुनह वेशु गुरु साउभरता आत्म निर्भरत भारत नजर आता है ऐसी आत्म निर्भरता जिसकी आत्मा वसुधैब को टुम्बकम की परमपराओं में नहीं ही थै संस्कृती जो पूरे विश्यो को एक परिवार तथा प्रत्वी को जननी का दर्जा देती है माता भूमी पुत्रो अहम प्रिथिप्याह इनही वैदिक मंत्रोचारण के बीच आपकी गर्मा मयुपस्तिती में हुई शुरुआत का आज एक अहम पढ़ाओ हम सभी रदे से धन्यवाद देते हैं आपकी गर्मा मयुपस्तिती का धन्यवाद शिवान मान्य प्रदहन मंत्रीशी नेरेंडर मोदीने अफ्रिकान